जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि मेहंदीपुर बालाजी जाने से पहले संकट क्या क्या जो है हमारे साथ चाल खेल सकता है जिससे हम जो है बालाजी ना जा पाएँ। बहुत सारे भक्तों के मन में ये सवाल रहता है और बहुत सारे लोग पूछते भी हैं, बार बार जो है उनके कार्य में रुकावट आ जाती है। तो आज की वीडियो जो है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, अंत तक बने रहिए तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और मेरी जगत जननी माँ अंबिके की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की। संकट आपका क्या करता है जब आप मेहंदीपुर जाने की तैयारी करते हो? जैसे ही आपने मेहंदीपुर जाने की डेट तय हुई आपकी, या आपने तारीख करी, या आपने टिकट रिजर्वेशन कराने की सोची, या घर में सलाह करने की सोची, या आप ये सोचने लगे कि हमारे घर में जो दुख से हम पीड़ित हैं या दुविधाओं से पीड़ित हैं, अब हमें बालाजी की शरण ले लेनी चाहिए, या बाबा की कृपा हम कैसे प्राप्त करें, हमारे घर के अंदर अगर हमारे पितृ रोगग्रस्त हैं तो उन्हें शुद्ध करवाने के लिए बालाजी किस प्रकार से जाएं। तो जैसे ही आपके माइंड के अंदर इस प्रकार की प्लानिंग चलने लग जाती है, उसी प्रकार से संकट के माइंड में भी उसी प्रकार की प्लानिंग चलने लग जाती है। क्यों चलती है? क्योंकि अगर जो आत्मा आपके घर में इतने समय से वास कर रही है, किसी मनुष्य के शरीर पर वास कर रही है, या किसी ने छोड़ा छोड़ी हुई प्रक्रिया कर रखी है, या किसी ने उच्चाटन क्रिया कर रखी है, मारासन कर रखी है, मान लो किसी भी प्रकार की चीज़ें आपके घर में छोड़ रखी है, या फिर आपके घर में कोई ऐसी आत्माएं हैं जो किसी के शरीर पर रहकर अभद्र विचार करवा रही है या उतंग उठा रही है, घर के अंदर क्लेश कर रखा है, पैसे में बरकत नहीं होने दे रही, तो वो आपको रोकने का प्रयास इस कारण करती है जो इतने समय से रह रही है, मजे ले रही है शरीर के, घर के मजे ले रही है, तो एक दिन में वो निकलने के लिए तैयार नहीं होगी। आपने बालाजी का नाम लिया, उन्हें पता लगेगा कि बालाजी ये जा रहे हैं, कैसे न कैसे इनका टिकट कैंसिल कराई जाए, इन्हें रोका जाए। कई लोगों के साथ तो इस प्रकार का कार्य भी होता है कि उनकी जेब में पैसे ही नहीं रहते। जैसे ही मेहंदीपुर की टिकट के लिए कार्रवाई करी या कोई एक्शन लिया तो जेब जो है कड़की में आ जाती है, टाइटपन में आ जाती है। कईयों के घर के अंदर ऐसा क्लेश भी होता है कि पति पत्नी की लड़ाई हो सकती है, उत्पात मच सकता है। जैसा आपने घर में प्लानिंग तैयार कर दी कि बालाजी हम इस तारीख को जा रहे हैं, तो उसी समय घर के अंदर उदंग उठ जाता है, उसी समय घर के अंदर उत्पात होने लग जाता है, घर के अंदर अड़चने आ जाती हैं।
और पिछली बार तो एक ऐसा केस भी हमारे सामने आया था कि बालाजी की जब हमने डेट फाइनल करी थी तो उसी समय क्या हुआ कि घर में पति पत्नी की बहुत ज़बरदस्त लड़ाई हुई। मुंबई से वो फैमिली थी, ज़बरदस्त लड़ाई हुई। आज से पहले कभी भी उसकी पत्नी ने उसके साथ इतनी ऊंची आवाज़ में बात नहीं करी, कभी हाथापाई तक की नौबत नहीं आई। और जैसे ही ये नौबत आई उसी समय उन्होंने टिकट फाड़ दी। और वो कहते कि बाद जैसे ही टिकट फटी उसके बाद हमारा जो घर में क्लेश था तुरंत शांत हो गया। वो कहते कि हमें बड़ा अचंभा लगा इस बात का कि ये क्यों हो रहा है, ऐसा किस लिए कारण हुआ एकदम। अब हम और हम क्यों लड़ रहे थे, हमें पश्चाताप होने लगा कि हम बालाजी जा रहे थे। तो ये जो शरीर है, आपके शरीर को पकड़ लेते हैं उसी समय आपको उनको पता होता है कि इनके यहाँ से आज अगर मान लो जैसे किसी की जेब में पैसे की कड़कड़ की है, उसे पता है कि भाई इसका पैसा है, टाइट कर देगा उसको, उसके पैसे को वेस्ट करवा देगा कहीं पे या कहीं उलझवा देगा, या उसके घर में या उसके साथ कोई ऐसी ट्रेजेडी करवा देगा कि जिस कारण वो मेहंदीपुर बालाजी ना जा सके या कोई ऐसे कार्य के प्रति ना जा सके या किसी गुरु के सानिध्य से जुड़कर ना जा सके। गलत फहमियां आपके दिमाग में तरह तरह की उत्पन्न कर सकता है, तरह तरह की प्रेशर आपके ऊपर डाल सकता है। ऐसी पोजीशन में क्या करें और क्या ना करें, ऐसी पोजीशन के अंदर संकट को कैसे हराएं। सबसे पहली बात होती है कि मेहंदीपुर बालाजी आपकी अगर डेट आपको पता लग चुकी है, आपके कानों में है, तो शांत रखिए, थोड़ा शांत रहिए, कूल रहिए। आप अपनी पत्नी को बाहर ला सकते हो, खाना खिलाने के बहाने, पार्क जाने के बहाने, कहीं पर बैठकर विचार कर सकते हो। घर में बैठकर विचार ना करें। अगर कई बार घर के ऊपर जी प्रक्रिया छोड़ी हुई होती है तो उस दौरान क्या करना, जब नज़दीक डेट आ जाए तभी एक्शन लेना चाहिए। संकट को संकट के तरीके से हराना सीखना चाहिए, क्योंकि ये आत्मा जो है आपकी बॉडी को पकड़ लेती है, प्रेत आत्मा, और जब पकड़ लेती है तो घर में तरह तरह के उत्पाद उत्पन्न कर सकती है। अभी एक केस हमारे पास ऐसा है कि उनका छोटा बच्चा है, मेहंदीपुर जाने से पहले परिवार में सभी लोग बीमार हो गए। जैसे उससे पहले कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, सभी लोग बीमार हो गए। और जैसे ही बालाजी की अर्जी लगाई, बाबा की अर्जी लगाई, और तुरंत वही व्यक्ति बगैर टैबलेट खाए ठीक हो गए। ऐसा भी कहीं होता है। ये बहुत, ये कहने, देखो ये आस्था का विषय है। जो जो लोग बालाजी जाते हैं वो अच्छी तरीके से इस चीज़ को समझ सकते हैं, वो जानते हैं, क्योंकि संकट तरह तरह के चरित्र करता है, तरह तरह के फंड करता है आपको रोकने के लिए। और ऐसे में आपको क्या एक काम करना चाहिए, जब भी आप ऐसी डेट रखो तुरंत आपने एक दस रुपए की दरखास्त लो। जब भी घर में क्रोध उत्पन्न होए या इस प्रकार का विचारधाराएं उत्पन्न होने लग जाती हैं या कहीं ना कहीं लड़ाई होने लग जाती है, तो कहीं ना कहीं अपने आप को शांत रखिए और दस रुपए की दरखास्त तुरंत लगा दीजिए कि हे बाबा, जिस भी किसी के शरीर पर बैठा है उसे तुरंत बाबा के दरबार में खींच लिया जाए।
और अभी गुरुजी जा रहे हैं बालाजी, अगर आपको भी चलना है तो अपना नाम हमें नोट करवा दीजिए।
तो इस प्रकार के कार्य जो है अगर आपके साथ हो रहे हैं, आपके साथ इस प्रकार की चीजें हो रही हैं, तो घबराए नहीं, हौसला रखिए, डरना नहीं है, उसे हराना है। अगर हराना है, ओखली में सिर दे दिया तो मुसल तो लगते हैं। ये छोड़ दो कि क्योंकि अगर आप सोचो कि संकट हमने मान लो इसको जड़ से नहीं, जो आपको परेशान कर रहा है, आपके परिवार को परेशान कर रहा है, आपके घर में पैसे की बरकत नहीं होने दे रहा, जो आपके घर में तंगी कर रहा है, ऐसी चीज को निकालने के लिए संघर्ष तो करना पड़ेगा। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता।